जय हिंद बच्चों। एक्सरसाइज 2.4 के क्वेश्चन नंबर फोर की सीरीज चल रही थी, उसमें हमने फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट कर लिया है। तो हमारे पास ये सेकंड क्वेश्चन है, इसको भी हमने middle term splitting से करना है क्योंकि इसके भी दो फैक्टर्स आएंगे। फिर से वही बेसिक नॉलेज, इस बहुपद की घात कितनी है, दो, मतलब डिग्री दो है, तो इसके कितने शून्य आ सकते हैं, दो, इसके कितने गुणनखंड आएंगे, दो। तो उन दो ही गुणनखंड को हमें ज्ञात करना है। तो हम कैसे करेंगे, सबसे पहले थ्री को आप टू एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास ये आ जाएगा सिक्स एक्स स्क्वायर, ठीक हो गया। इसके बाद आपको क्या समझाया है कि जो सिक्स है ये जिस जिसके टेबल में आता है उसको लिख लेते हैं। एक तो है one multiply six equal to six, एक है टू थ्री ज़ा सिक्स, इसके अलावा और कोई नंबर नहीं है। थ्री है तो बात वही पड़ जाती है, थ्री वन जा थ्री, ये थ्री टू जा सिक्स या सिक्स वन जा सिक्स, बात वही पड़ जाएगी। इसीलिए हम क्या कर रहे हैं कि उनको नहीं लिख रहे हैं क्योंकि वो इन्हीं का अपोजिट है। अब आप क्या करो, यहाँ एक्स लगाओ, यहाँ एक्स लगाओ तो ये होता है एक्स स्क्वायर, यहाँ एक्स लगाओ, यहाँ एक्स लगाओ तो ये होता है एक्स स्क्वायर। तो आपको बता चुका हूं कि गुणनखंड का एक जोड़ा यहाँ बैठा हुआ है, एक जोड़ा यहाँ बैठा हुआ है, तो इसके अंदर दो हैं, <clears throat> एक वन एक्स है, एक सिक्स एक्स है। तो मैंने आपको समझाया है इनको जोड़ने और घटाने पर, जोड़ोगे या फिर घटाओगे तो आपके पास एक बीच वाला जो पद है वो आना चाहिए। इन दोनों को जोड़ने पे फाइव एक्स आ रहा है और घटाने पे वन एक्स आ रहा है। Three x plus two x कितना हो गया five x, three x minus two x कितना हो गया वन एक्स। तो इसका मतलब ये हमारे किसी काम का नहीं है। यहाँ पर सिक्स एक्स को वन एक्स के साथ जोड़ो तो कितना आ रहा है सेवन एक्स, और वही आपको चाहिए। तो क्योंकि सारे प्लस में हैं तो हमारे लिए चीज़ें आसान हो जाती हैं। Two x square plus seven x की जगह इन दोनों को क्या करने पे सेवन एक्स आ रहा है, जोड़ने पे ना, तो हम इन दोनों को का जोड़ लिखेंगे सेवन एक्स की जगह। वन एक्स लिख दिया है, वैसे एक्स भी लिख सकते हो, <clears throat> यहां तक ठीक होगा। अब हम क्या करेंगे, इसमें से कॉमन निकालेंगे और इसमें से कॉमन निकालेंगे। तो इसमें से कॉमन निकालने का तरीका जिनके लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है उनके लिए ये चीज़ सही रहेगी। Two multiply x multiply x लिख दिया मैंने इसकी जगह, ये हो गया हमारे पास two multiply three multiply x, ये वन एक्स लिखना चाहो लिख दो, ज़रूरत नहीं है वैसे वन लिखने की, तो इसको मैंने x plus three as it is लिख दिया। अब इन दोनों में देखो कि टू एक जैसे दोनों में है और एक्स भी दोनों में है, तो इसका मतलब टू एक्स बाहर आ सकता है, अंदर क्या बचेगा एक्स प्लस थ्री, ठीक हो गया। <clears throat> इन दोनों में से कौन सा नंबर बाहर आ सकता है, जब मैं कहता हूं कौन सा नंबर बाहर आ सकता है तो इसका मतलब इनका कॉमन फैक्टर क्या है, कॉमन गुणनखंड, मतलब ये इन दोनों को कौन सी एक जो संख्या है भाग कर सकती है।
तो क्योंकि यहाँ पर आपको अगर एक कोई एक जैसी संख्या दिखाई नहीं दे रही तो इसका मतलब है वन होता है, ठीक है। अगर मान लो ये थ्री एक्स होता तो आपको पता है थ्री एक्स और थ्री दोनों का कॉमन फैक्टर, कॉमन गुणनखंड क्या होता, तीन होता, क्योंकि दोनों को तीन भाग कर सकता था। यहाँ इन दोनों का कॉमन गुणनखंड कौन है, जिसको तुमने बाहर निकाला है, टू एक्स है। तो यहाँ पर आपको अगर नहीं दिख रहा है तो वो क्या है, वन है। वन इन दोनों को भाग कर सकता है, क्योंकि मैं इसको लिख सकता हूं एक्स गुणा एक, इसको लिख सकता हूं तीन गुणा एक, एक बाहर आ गया। अच्छा, इस ब्रैकेट में क्या बचेगा आपको बता चुका हूं, जो यहां वाले ब्रैकेट में होता है वही यहां वाले ब्रैकेट में भी होता है। वन निकालोगे बाहर तो वापस अंदर एक्स प्लस थ्री ही बचेगा। अच्छा, इस इसमें और इसमें क्या चीज अब कॉमन है, इन दोनों को कौन गुणा कर सकता है, अगर मैं ऐसे बोलूं तो सिंपल सी बात है एक्स प्लस थ्री कर सकता है, क्योंकि दोनों में एक्स प्लस थ्री है। दोनों को कौन एक संख्या भाग कर सकती है, एक्स प्लस थ्री। या तो ऐसे बोलूं या बोलूं दोनों में जो चीज कॉमन है एक जैसी दिख रही है उसको बाहर निकाल लो, तो एक्स प्लस थ्री दिख रहा है दोनों में, वो बाहर आ गया तो बचेगा, बचेगा क्या, वो होगा टू एक्स प्लस वन। इस तरीके से हमारे पास इसमें भी दो गुणनखंड आ गए। तो इस तरह से बच्चों ये वाली भी, ये वाला क्वेश्चन भी यहाँ पर कंप्लीट होता है। अगर अब <clears throat> आप नेक्स्ट जो क्वेश्चन है थर्ड, वो आपको अगली वीडियो मिलेगा। Thank you.